स्वागत करता हूं आपका अपना यूट्यूब चैनल maths adda में। चलिए मैं हाजिर हो गया एक नया सेशन लेके। आज हम बात करेंगे theplateform का, theplateform का VOLUME 4 का हम जीके और जीएस करने वाले, ठीक है। ये हमारा PRACTICE SET जो है 26 है, हमने 25 PRACTICE SET कर लिए हैं। चलिए ये वीडियो मैं इसलिए लाता हूँ ताकि फास्ट आपका रिवीजन हो सके और इसका पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे आप सभी को दे दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है कि, पहला क्वेश्चन है कि माजुली संसार का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, किस राज्य में स्थित है? देखिए तो माजुली संसार का सबसे बड़ा द्वीप जो है ये असम राज्य में स्थित है। तो आपका ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। अगर इसके क्षेत्रफल की बात करें तो ये 1250 किलोमीटर स्क्वायर में इसका क्षेत्रफल है। नेक्स्ट, भारत में पीली क्रांति का संबंध किससे है? तो भारत में पीली क्रांति का संबंध जो है तिलहन के उत्पादन के साथ है। तो आपका ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, नुमालीगढ़ तेल परिष्करणशाला किस राज्य में स्थापित है? तो ये किस राज्य में स्थापित है? तो ये असम में स्थापित है। तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं कि निम्नलिखित में से किस पर्वतीय स्थल के नाम का अर्थ वज्रपात स्थल है? तो ये किसका है? तो हमारा दार्जिलिंग का है। तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं कि ओजोन परत के संरक्षण का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है, ये कब मनाया जाता है? तो ये 16 सितंबर को मनाया जाता है। तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा एक मौलिक कर्तव्य नहीं है? तो देखिए हम पढ़ते हैं देश की एकता और अखंडता की रक्षा करना, ये देश की एकता और अखंडता की रक्षा करना मौलिक कर्तव्य नहीं है की बात की रही, ठीक है, नहीं है, इस चीज़ को आप ध्यान देखें, कर्तव्य नहीं है। सार्वजनिक संपत्ति को सुरक्षा रखना, संविधान का पालन करना, धर्मनिरपेक्षता का पालन करना, ये मौलिक अधिकार में नहीं आता है। तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से किस एक्ट के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी को सर्वप्रथम ब्रिटिश संसद के अधीन लाया गया था? ये कब लाया गया था? तो ये रेगुलेटिंग एक्ट जो आया था 1773, इसके अंतर्गत लाया गया था। तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसने भारतीय संविधान को प्रस्तावना को संविधान का कुंजी नोट कहा? तो ये बात किसने कहा है? तो ये अर्नेस्ट बार्कर ने कहा है। तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं नौ, रुपए की परिवर्तनीयता का क्या तात्पर्य है? तो क्या तात्पर्य है? तो रुपयों को अन्य मुद्रा में परिवर्तित करने हेतु अनुमति, इसी का मतलब है तो रुपए की परिवर्तनीय क्या तात्पर्य यही होता है। तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, भारत में मुद्रा के मुद्रा के निर्गमन हेतु निम्न में से कौन सी प्रणाली अपनाई गई है? तो कौन सी अपनानी पर, प्रणाली अपनाई गई है? तो न्यूनतम आरक्षित प्रणाली अपनाई गई है। तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं ग्यारह नंबर क्वेश्चन, उत्तरी सह्याद्री के त्र्यंबक पठार से निकलने वाली नदी कौन सी है? तो ये गोदावरी नदी है। तो आपका ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, रामचरितमानस में सुंदर कांड के ठीक बाद कौन सा कांड आता है? तो रामचरितमानस में सुंदर कांड के बाद जो आता है वो है लंका कांड। ठीक है, तो आपका ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किस गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस ने भाग नहीं लिया? कौन सा गोलमेज सम्मेलन हुआ था? तो प्रथम और तृतीय गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस भाग नहीं लिया था। तो आपका ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। चौदह देखते हैं कि चाइना मैन शब्द का संबंध किस खेल से है? तो चाइना मैन शब्द का खेल का जो संबंध है वो किससे है? तो वो क्रिकेट से है। तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, जैन अवेस्ता किस धर्म का धार्मिक ग्रंथ है? तो ये आपका पारसी का धार्मिक ग्रंथ है। तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। सोलह देखते हैं, सैंतीसवां राष्ट्रीय खेल 2021 का आयोजन कहाँ प्रस्तावित है? ये कहाँ प्रस्तावित है? तो छत्तीसगढ़ में है। तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, प्रधानमंत्री उज्ज्वल योजना के तहत 100 परसेंट एल कवरेज करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना है? ये कौन बना है? तो हिमाचल प्रदेश बना है। तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा, सॉरी सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, भारतीय रेलवे द्वारा वायु प्रदूषण का मुकाबला करने के लिए किस रेलवे स्टेशन पर ऑक्सीजन पार्लर की शुरुआत की गई है? तो ये नासिक में किया गया है। तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। उन्नीस में देखते हैं, हाल ही में भारत ने किस राज्य में विश्व स्तरीय राष्ट्रीय समुद्री धरोहर कॉम्प्लेक्स की स्थापना हेतु पुर्तगाल से समझौता किया है? तो ये किससे? गुजरात ने। तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। बीस में वर्ष 2020 के लिए विश्व खाद्य दिवस का थीम क्या था? देखिए थीम से बहुत क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो थीम था कि ग्रो नोरिश सस्टेन टुगेदर। तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। इक्कीस देखते हैं, the art of the deal पुस्तक के लेखक कौन है? तो the art of the deal पुस्तक के लेखक हैं डोनाल्ड ट्रंप। तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट हम देख लेते हैं कि कौन सा क्वेश्चन है हमारा बाईस। क्वेश्चन बाईस देखते हैं। हाल ही में प्रसिद्ध मेटरहॉर्न पर्वत पर लाइटर ला, लाइट प्रोजेक्टर की मदद से भारतीय तिरंगों को दर्शाया गया है। निम्न में से कौन सा देश कौन सा देश में स्थित है? तो ये आपका स्विट्जरलैंड में स्थित है। तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, द बैटल ऑफ बिलोंगिंग पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये है शशि थरूर जी हैं। तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, चौबीसवां जी जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2019 कहाँ आयोजित हुआ? तो ये कहाँ आयोजित हुआ था? तो ये ओसाका जापान में। तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट पच्चीस, निम्न में से कौन किसी सार्वजनिक क्षेत्र के उपकरण को महारत्न का दर्जा प्रदान करने की आवश्यक शर्तें हैं? ये देखिए, उसे नवरत्न का दर्जा प्राप्त हो, वैश-, वैश्विक स्तर पर महत्वपूर्ण उपस्थित हो, पिछले तीन वर्षों के दौरान उसका औसत सालाना कारोबार पच्चीस हज़ार करोड़ से ज़्यादा हो, या पिछले तीन वर्षों के दौरान इसकी सालाना शुद्ध संपत्ति पंद्रह हज़ार करोड़ से ज़्यादा हो। तो ये हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ये सभी जो है एक दो तीन चार, ये सभी को फॉलो करना चाहिए, तब जाके महारत्न का दर्जा प्राप्त होगा। ठीक है, तो पच्चीस का हमारा क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर छप्पन देखते हैं। निम्नलिखित माध्यमों ठोस, द्रव और गैस को उनसे संचारित ध्वनि की चाल के अवरोही क्रम में व्यवस्थित करना है। ठीक है, तो अवरोही क्रम में व्यवस्थित करना है तो पहले क्या होगा? ठोस, द्रव और गैस को उनसे संचारित ध्वनि की चाल, तो पहले ठोस होगा, फिर द्रव होगा, फिर गैस होगा। तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से किसने परमाणु की अविभाज्यता के बारे में बताया है? तो किसने बताया है? तो जॉन डाल्टन जी ने बताया है। तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। इन्होंने कब बताया है? तो 1803 ईस्वी में बताया है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये थोड़ा सा नीचे कर लूँ। और क्वेश्चन नंबर अंठावन देखते हैं कि एक ग्रह की त्रिज्या और द्रव्यमान पृथ्वी की त्रिज्या और द्रव्यमान के आधे हैं, इस ग्रह पर जी का मान क्या होगा? तो उस ग्रह पर जी का मान क्या हो जाएगा? जी का मान आपका हो जाएगा two into nine point eight. देखिए क्यों होगा, क्योंकि स्मॉल जी का जो मान होता है वो मान होता है बड़ा जी एम बट्टा आर स्क्वायर. इसी तरीके से आप जब करेंगे तो आपका लास्ट में क्या आ जाएगा, टू जी आ जाएगा। तो ये टू जी का मान Nineteen point six metre per second square हो जाएगा। तो आपका ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट देखते हैं फिफ्टी नाइन, ऐसे कवक जो अपने भोजन के लिए विशेषकर कीड़ों पर निर्भर रहते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? तो उन्हें एंटोमोपैथोजेनिक कहा जाता है। तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा उपकरण उच्च प्रतिरोध के साथ नाइक्रोम, कॉन्स्टेंटन मैगजीन जैसे मिश्र धातुओं से बना है? तो ये कौन हो जाएगा? तो ये प्रतिरोधक हो जाएगा। तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, एक उत्तल लेंस की फोकस दूरी ढाई मीटर टू पॉइंट फाइव मीटर है, इसकी क्षमता ज्ञात कीजिए। तो इसका क्षमता क्या हो जाएगा? एक बट्टा फोकल दूरी हो जाएगा, वन बाई फोकल दूरी, ठीक है। तो जब इसको हल करेंगे तो हमारा जीरो पॉइंट फोर डी के आसपास आ जाएगा। तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर बासठ, कौन सी धातु कमरे के ताप से ऊपर द्रव अवस्था में होती है? तो ये कौन होती है? तो ब्रोमीन जो होता है वो होता है। तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, घर्षण को बढ़ाने और गेंद पर बेहतर पकड़ प्राप्त करने के लिए क्रिकेट गेंदबाज क्या करता है? तो क्रिकेट गेंदबाज जो है वो क्रिकेट की गेंद को अपने जांघों पर रगड़ता है। आप लोग देखे होंगे मैच में कि वो जांघ पर रगड़ता है। तो कौन सा सही आंसर हो जाएगा? तो ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, सतहत्तर डिग्री फॉरेन निम्नलिखित में से किसके बराबर होगा? देखिए ये क्या होता है, फॉर्मूला एक होता है सी माइनस जीरो बट्टा हंड्रेड माइनस जीरो बराबर होता है एफ माइनस थर्टी टू बट्टा दो सौ बारह माइनस बत्तीस, ठीक है। तो ये हम इसे सॉल्व करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड आ जाएगा। तो ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं सिक्सटी फाइव, ईंधन के एक इकाई द्रव्यमान के पूर्ण दहन से उत्पन्न ऊष्मा की मात्रा को क्या कहा जाता है? उत्पन्न की मात्रा को ईंधन के ऊष्मीय मान कहा जाता है। तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट छियासठ, एक डूबे हुए पिंड पर पानी द्वारा लगाए जाने वाले उत्प्लावन बल का दूसरा नाम क्या है? तो दूसरा नाम क्या है? तो उत्प्रेक्षक उत्क्षेप जो होता है वो होता है। तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, प्रकाश अपघटन डैश द्वारा होने वाले अपघटन प्रक्रिया है। तो ये क्या प्रक्रिया है? तो प्रकाश द्वारा, प्रकाश द्वारा होने वाली। तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है, सिक्सटी एट, मेंडलीफ की आवर्त सारणी में निम्नलिखित समूहों में से किस तत्व समूह को, समूह को बाद में तालिका में जगह मिली? तो ये किसको बाद में तालिका में जगह मिली? तो ये हमारा हो जाएगा ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा। एस सी जी ए और जी को बाद में मेंडलीफ का आवर्त सारणी में जगह मिली। इसका सारणिक देखिए, अठारह सौ उनहत्तर में मेंडलीफ ने आवर्त सारणी का नेम दिया था, लेकिन मेंडलीफ का आवर्त सारणी जर्मन में पत्रिका में सर्वप्रथम कब छपा था? तो अठारह सौ बहत्तर ईस्वी में। ये चीज़ भी आप ध्यान में रखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, यदि बस अचानक रुकती है तो बस में सवार यात्री किस तरफ गिरेंगे? अगर बस अचानक रुकती है तो जितने भी बस में यात्री होंगे वो आगे की ओर मूव करेंगे, क्योंकि शरीर का निचला हिस्सा बस के सापेक्ष विरामावस्था में होता है, जबकि ऊपरी भाग गतिज अवस्था में होती है। तो ऑप्शन डी हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। लास्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तर। क्वेश्चन नंबर सत्तर का रहा, स्वेदन का सबसे महत्वपूर्ण कार्य क्या है? तो स्वेदन का सबसे महत्वपूर्ण कार्य होता है कि शरीर के तापमान को नियंत्रित करने के लिए। तो ऑप्शन बी हमारा सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए, अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं ऐसे ही वीडियो लेके आपके सामने हाजिर होता रहूँगा। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।